अन्पारा में एक लाग त्रेपन अजा टन दस तिन के लिए परियाब दे और कुछ चलिए और और मैंने यहाँ भी लिखा था कि अगर आप पेमेंट कर दे जो पेमेंट यू है कोल मंत्रा ले कोल कंपनी को तो अन्पारा में मैं तुरंट और को इला बेच देता हूं अन्पारा में भी बढ़के तीन लाग तीस अजार जो चौदा दिन के लिए परियाब तो कोई भी प्लांट ऐसा नहीं है जहां पे तक्रीफ है परियाब मादरा में बिजली बुंडेल कंड को मिल सकती है किरपया करके आप वहां पे पत्रकार बंदू वहां पे ये विशे को उजागर करें और राज्य सरकार को कहें कि वह बिजली खरीदें प्यूजी सौरब इंडिया टीवी से सर आपने अपने मंत्राले के बारे में इतनी अच्छी अच्छी बाते बताई लेकिन दो मंत्री अलग बयानों में फस गये हैं मुकतार अबास नकवी कहते हैं कि जो बीफ नहीं खाता वो पाकिस्तान चला जाए किरन रिजुजु कहते हैं कि हम खाते हैं कि हमें को यहां से निकाल सकता है मुराचर पदेश्टे हैं क्या कहेंगे मेरे ख्याल से आप लोग आज जो भारत में विकास हो रहा है भारत में जिस प्रकार से तेजी से एक आत्मविश्वास जगा है कि भारत विश्व का सबसे फास्टेस ग्रूइंग एकॉनमी बना है जिस प्रकार से युवा यूती लगे हुए हैं अच्छी पढ़ाई अच्छी तालीम प्राप करके नौकरिया करने के लिए तयार हो रहे हैं जिस प्रकार से उनका कोशल सुधारने के लिए सरकार लगी है उस पे अगर जादा ध्यान दे तो जनता की भी सेवा होगी देश क अच्छी सेवा होगी प्यूज जी आपके सामने इदर राइट में श्रीकांत बाटिया हूं सर आपने का कि 28 करोड घरों में अभी तक बिजली नहीं है ये आपको पिछली सरकार से एक गिफ्ट मिली है तो जब पिछले एक साल में आप कितने सक्षम हो पाएं कि 28 करोड की स संख्या को आप कम कर पाएं और अगले एक साल में इस संख्या को और कितना कम कर पाएंगे आप ऑविसली समझेंगे के ट्रांस्मिशन और डिस्ट्रिबूशन ये काम ऐसा है कि जो ओवरनाइट नहीं हो सकता है लाइने खिचनी पड़ती है उसके लिए जमीन लगती है और ये अधिकतर लोग गाउं गाउं में बसे हुए गाउं तब जमीन पहुचाने के लिए गरीब किसानों के खेत में बि रूरल इलेक्रिफिकेशन इतने वर्षों तक इतना कमजोर क्यों रहा है उसका एक ये भी कारण रहा कि जमीन उपलब नहीं होती है लाइन खीचने के लिए सबसे अधिक मेरे पास लोकल कंप्लेंज आती है कि टांस्मिशन लाइन मेरी जमीन से मत खीचिए और किसी की जमी पहुचाने में तकलीफ होगी इसलिए बहुत सोच समझ के रूरल इलेक्रिफिकेशन को बढ़ावा देने के लिए सीचाई को बढ़ावा देने के लिए हमने वो कानून लाए थे दुर्भाग्यत से विपक्षी धल नहीं चाहते हैं कि इस देश की गरीब जनता को बिजली पत्रकारों की भी जिम्मेदारी है कि इसको अच्छे तरीके से समझे इसका पुरा अध्यान करें और देश की जनता तक ये मैसेच पहुचा है कि बिजली, सड़क, घर, सिचाई, पानी इस सब के लिए अच्छा काम करने वाली सरकार, मोधी सरकार की साहता करें गौरा अबाडी फट्ट कारें which obviously cannot support an honest process and a development process. And the third was the left parties who are in any case not even seen in the landscape of Indian politics. Other than these three parties, every other political party in the states and obviously the center have supported our efforts to open up the sector in a calibrated manner. We are presently looking after the end-use requirements of the industry at an appropriate time to ensure the availability of low-cost, cheap, honest coal to the households who are still using coal, to the ladies, poor ladies in the villages who need coal, to small refractory manufacturers, brick manufacturers, small-scale industries. At an appropriate time, we will also start that process about which we will give full information and disclosure to the people of India. S.M. Asif, editor in Dino Urdu Daily. Our question is that the government has always said that we have reached the village. So how many of your ruler electrification have reached the village in the village? We have reached the village in the village. The other thing is that the government has reached the village. The other thing is that in coal, you are saying that our coal is growing up a lot. So how many of your imports have been reduced? अभी जो अबी पहले तो जो जो खड़ा होता है वो खड़ा भरना पड़ते है. तो अभी तो खड़ा भरने का काम चल रहा है. अभी जो rural electrification का अभी इतना बड़ा लंबा चोड़ा जवाब दिया. उसके बाद मैंने आपको बताया कि रूरल इलेक्रिफिकेशन जो पुरानी स्कीम थी उसमें पंद्रा सो विलेजिस का इलेक्रिफिकेशन पिछले वर्च हुआ है लेकिन ये दीन दियाल उपा दिया ग्राम जोती योजना और IPDS के काम से इसमें और तेजी और गती आएगी और उसका आउटले हमने लगबग पांच कुना कर दिया है साथी साथ कोईले का जो आपने सवाल पूछा हमने बिजली की वृद्धी बिजली जो कोईले से बनती है उसकी वृद्धी लगबग 10% पिछले वर्ष की है तो ये जो कोईला उतपादन हुआ है उससे बिजली की वृद्धी करके जनता की… Sorry, 12% Just coal-based power has increased by 12% last year So that we can serve the people of India हम करीबों तक बिजली पहुचाना चाहते है हम डिजल जनरेटर मुक्थ बनाना चाहते है और जब वृद्धी होगी तो परियाद बिजली होने के बाद कोईले का इंपोर्ट भी खम हो। तो क्या कमिंग डेज में ऐसा हो सकता है जब अमेंट्मेंट्मेंट्र को लेकर क्या आपने कोई टाइम लाइन फिक्स किया है कि इतने दिनों में हम इतने सहर में या समार्ट मेंट्रिंग करेंगे। टरिफ पॉलिसी में कि आप बात कर रहे हैं उसमें हम अमेर्मेंट्र कर रहे हैं और कई सारे उसमें प्रस्ताव हैं की बारे मैं नहीं जाना चाहता हूं काफी समय लगेगा उसमें लेकिन वो हमने सबी स्टेट्स को कंसल्ट करके तयार किया है और जन्ता को भी वेबसाइट पर अपने डाला था बहुत सारे कॉमेंट्स हमारे पास आये और उस पिछले एक साल से जड़े साल से ये प्रक्रि